कल परियाग राज की घटना तेन तो दुख़द है और इस घटना का जो भी दोसी होगा बक्सा नहीं जाएगा तो आप जानते हैं कि करवाई जब होती है तो यहां के बहुत तरीके से करवाई होती है लेकिने माफिया यह पेशिवर अपराधी आखिर किसके दौरब पाले पोशे गए है और क्यों इतने परिसानी हो रही है मनने हमारे नेता बिरोधी दल को जोरों के जो हैं हित ठगों के बल हैं जिनके प्रताब से पलते पाप सकल है जो चल परकंच सब को प्रस्रे देते हैं या चाटकार जनकी सेवा लेते हैं यह पाप उन्ही का है जो उत्तर प्रदेश की जनता को पचीस करोड जनता को पैचान का संकट खड़ा हुआ इन्ही पेशेवर माफिया और अपराधियों के कारण हुआ है जो सक्ता के द्वारा फोसित होते थे जिने महिमा मंडित करके यह लोग अपने आपको गौरवानित मैसूस करते थे जिन पेशेवर माफिया और अपराधियों के सामने सक्ता नतमस्तक होती थी और आज उत्तर प्रदेश भी इस बात को जान रहा है और देश और दुनिया भी जान रहा है उन पेशेवर माफिया और अपराधियों के खलाब जो कारवाई चली है वह एक नजीर भी बनी है बनी है और फिर मैंने कहा है तो इसमें हम सुची भी जारी करेंगे मैं आ रहा हूँ आज हम कर रहे हैं आज उस पर पुरी चर्चा में भाग लूँगा और मैं तिसलिए मैं धन्यबाद दोंगा मैंने देख सी को कि उन्होंने मुझे आज के दिन दिया है मुझे लगता हूँ और कोई बिजनेस नहीं होगा तो इस बिजनेस को थोड़ा आज इसी पे चर्चा हो जाए इसी पे आज चर्चा कराई लिए जाया मोदे जब हम इस बात को कह रहे हैं मोदे ने जो यहां पर अपना अईभाशन दिया था दो कारण जे समयधानिक परमुक होने के नाते और एक मात्रि सक्ति की प्रतीक होने के नाते इत्ता सम्मान तो होना ही चाहिए था हम बड़े-बड़े दावे करते हैं लेकिन सदन में राज्यपाल मोदे आ रही हैं सदन को संबोधित करने के लिए आपको तो मौका मिलना ही है आप अपनी बात को सामती और असामती के लिए सदन है लेकिन अब बिरोध करें गो बैक के नारे लगाएं असिस्ट और असंसदी आचन करें यहाँ सदन की गरिमा को तार-तार करता है दूसरा मात्रिश सक्ति की प्रतीक एक महिला राज्यपाल के द्वारा सदन को संबोधित किया जा रहा हो हमारे लिए तो गोरव की बात होनी चाहिए हर्स की बात होनी चाहिए उस समय नारे लगा करके पूरे सदन की कारवाई को बाधित करने का प्रियास हो देश के अंदर किस प्रकार का संदेश हम देना चाहते हैं किस प्रकार का संसदी आच्रणा है किस लोग कंद्र की आप बात कर रहे हैं फिर किन संसदिय परंपरों किताब कर रहे हैं वो अद्रिश्य भी हम सब ने देखा जो एक महला राज्यपाल उत्तर प्रदेश की सरवच संबेधानिक परमुक का सम्मान नहीं कर सकते मने और उनसे ये उमीद करना कि वो प्रदेश की आधी आबादी का सम्मान करेंगे ये तो उनके सासनकाल के समय हुआ ही खाजब स्टेट के स्काहुस की घटना घटित हुई थी आचवन कोंको उस समय भी सामने आया था लड़के हैं गलती कर देते हैं ऐसे ही बयान आये थो ऐसे ही अन्ने तमाम वक्तब्य समय आये थे मौदै वे लोग लोग तंत्र की बात करें मुझे बहुत ही मुझे बड़ा आस्थर होता है किसके गुरू है याहा बड़ी आस्थर जनक इस्तिफी है और मौदै मुझे देखकर के बड़ा आस्थर हुआ ये लोग प्रदेश के अंदर सुरक्सा की बात करते है सरम तो तुम्हें करनी चाहिए तो अपने बात की समान नहीं कर पाए